आज जो हम अचार की रेसिपी बनाने वाले हैं वो कई सालों तक चलने वाली है। बहुत ही नए तरीके से इसको हम बना करके तैयार करेंगे। यहाँ पर हमने 250 ग्राम कम तीखी वाली छोटी वाली हरी मिर्च ली है। यदि आप तीखी वाली मिर्च का अचार बनाना चाहते हैं तो आप तीखी वाली मिर्च का भी अचार बना सकते हैं। यहाँ पर हमने थोड़ा सा काला नमक ले लिया है, दो तीन चम्मच हमने छोटी चम्मच से सौंफ ली है और इतना ही हमने जीरा लिया है। और जो हमने पीली वाली सरसों है वो हमने चार पाँच चम्मच ले ली है। यदि आपके पास पीली वाली सरसों ना हो तो आप काली वाली सरसों का भी यूज कर सकते हैं। हमने हरी मिर्च को धो लिया था और पंखे की हवा में सुखा लिया था और उसके हमने डंठल तोड़ करके फेंक दिए हैं। दोस्तों, यदि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो आप बिल्कुल भी ना भूलें। इस मसाले को हम साइड में रख देंगे और जो हमारी हरी मिर्च है, हरी मिर्च को हम दो भागों में या फिर छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। देखो, हम इस तरीके से इनके सारे डंठल हमने तोड़ करके पहले ही फेंक दिए हैं। यदि आप डंठल सहित इसको रखना चाहते हैं अचार में तो आप डंठल सहित भी रख सकते हैं। यदि आप आपको चाकू से इसको कट करना है तो चाकू से कर सकते हैं। हम यहाँ पर कैंची से इसको कट कर रहे हैं क्योंकि यदि आप चाकू से कट करेंगे तो कभी-कभी हाथ आपके जलने लगते हैं, इसलिए आप कैंची की मदद से ही इनको काटें, आपके हाथ बिल्कुल भी ना जले। यदि आप कैंची या फिर चाकू की मदद से आप इसको कट कर रहे थे, हाथों में थोड़ा सा सरसों का ऑयल लगा लें। सरसों का ऑयल लगाने से आपके हाथों में बिल्कुल भी जलन नहीं होगी। देखो, इस तरीके से हम सारी मिर्च को कट करके रख लेंगे या फिर आप इनको छोटे-छोटे टुकड़ों में, चार पांच टुकड़ों में भी इनको कट करके रख सकते हैं। आप जिस साइज़ की इस मिर्च का अचार रखना चाहते हैं उसी साइज़ की मिर्च आप ले लें। देखो, हमने सारी मिर्च को अच्छे से कट कर लिया है, लेकिन आपको ध्यान देना है ज़्यादा दिनों तक स्टोर करके इसे रखना हो तो आप थोड़ी सी इनको धूप में दिखा लें। यदि आप धूप में ना दिखाना हो आपको तो आप पंखे की हवा में अच्छे से सुखा लें। हमने गैस पर कढ़ाई रख दी थी। कढ़ाई में हमने जो सरसों का तिल सरसों ली थी पीली वाली और हमने सौंफ ली थी, जीरा लिया था, इनको हम साथ में ड्राई रोस्ट कर लेंगे धीमी गैस पर। हमें इनको इतना अच्छे से भून लेना है कि इसमें मॉइस्चर ना रहे। यदि मसाले में आपका थोड़ा बहुत मॉइस्चर रहेगा तो जो आपका अचार है जल्दी से ख़राब हो जाएगा, इसलिए आपको धीमी गैस पर ड्राई रोस्ट इनको अच्छे से कर लेना है। यदि आप इसमें थोड़ी सी मेथी डालना चाहते हैं तो आप इसमें मेथी भी डाल सकते हैं, या फिर आपको लहसुन डालना है तो आप लहसुन भी डाल सकते हैं। आज हम बहुत ही सादा सिंपल तरीके से अचार रखने वाले हैं और इतना टेस्टी अचार लगेगा कि आप इसको सालों साल ही खा सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। हमारे मसाले भुन चुके हैं, इनको हमने ठंडा होने के लिए रख दिया है। थोड़ा सा हमने यहाँ पर काला नमक ले लिया है, हमने ये खड़ा वाला नमक लिया है। इनको यदि आपके पास पिसा हुआ नमक हो काला तो आप उसको भी ले सकते हैं। और जो हमने सारे मसाले भुने थे सारे मसाले को हम इसमें रख देंगे और मिक्सी के जार में डाल के अच्छे से इनको थोड़ा सा दरदरा कूट लेंगे या फिर बारीक भी आप इसको पीस सकते हैं।
गैस पर हमने दोबारा से कढ़ाई रख दी है और उसमें हमने थोड़ा सा सरसों का ऑयल डाल दिया है। सरसों के ऑयल को हम अच्छे से गर्म करेंगे। जब तक इस सरसों के तेल में अच्छे से धुआँ न निकलने लगे तब तक हम इनको अच्छे से गर्म कर लेंगे। जब आप गर्म करके तेल और ठंडा करके फिर अचार में डालेंगे तो जो आपका अचार है बिल्कुल भी नहीं ख़राब होगा और बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। देखो हमारे ऑयल में अच्छे से धुआँ आने लगा है। अब हम इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। अचार में आपको गरम गरम तेल नहीं डालना है, नहीं तो जो आपका अचार है ख़राब होने का डर रहता है। देखो हमने कढ़ाई को नीचे उतार लेंगे और थोड़ा सा हम इसको अच्छे से ठंडा कर लेंगे। और जो हमारी मिर्च थी, मिर्च में हम थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे। हल्दी पाउडर से इसमें बहुत ही अच्छा कलर आ जाता है। और थोड़ा सा हम इसमें गरम मसाला डाल देंगे, यानी कि हम आधी चम्मच इसमें गरम मसाला डाल देंगे। गरम मसाले से भी इसमें अच्छा टेस्ट आ जाता है। हमने दोनों चीज़ें डाल दी हैं। यदि आप इसमें थोड़ा बहुत सफ़ेद नमक डालना चाहते हैं तो आप सफ़ेद नमक डाल सकते हैं, नहीं तो जो हमने मसाला बनाया था मसाले को हम इसमें डाल देंगे। हमारा घर पर बना हुआ मसाला है, बहुत ही टेस्टी अचार लगता है इसका। देखो हमने इसमें दो चम्मच भर के मसाला डाल दिया है। मसाला आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हमने बिना लहसुन का आज मिर्च का अचार रख करके तैयार किया है। और जो हमने ऑयल गर्म ठंडा होने के लिए रखा था, हमारा ऑयल भी अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब हम इसमें तीन चार चम्मच ऑयल डाल देंगे। ऑयल मिर्च में थोड़ा ज़्यादा डालना है यदि आपको बहुत दिनों तक स्टोर करके रखना है। यदि आपको स्टोर नहीं करना है तो आप इसमें थोड़ा सा ही तेल डालें। थोड़े से ही तेल में जो हमारा मिर्च का अचार है बन करके तैयार हो जाता है और खाने में बहुत टेस्टी लगता है। आप कभी भी इसको रख सकते हैं। बहुत ही टेस्टी आज जो हमारा अचार है बन करके तैयार हो चुका है। देखिए दोस्तों, हमने इसको अच्छे से चम्मच से मिला दिया है। चम्मच से यह अच्छे से नहीं मिलता है, आपको हाथों से अच्छे से मिला लेना है। हाथों से जो आप मिर्च के अचार का मसाला मिलाएंगे तो बहुत ही अच्छा मसाला मिल जाएगा। और देखो हमारा सालों साल चलने वाला मिर्च का अचार बन करके तैयार हो चुका है। दोस्तों, जब आप इसको खाएंगे तो खाने में बहुत ही मज़ा आएगा। देखो हमने अच्छे से मसाले में मिर्च के अचार को मिक्स कर दिया है। बहुत ही टेस्टी आज का जो हमारा मिर्च का अचार है बन करके तैयार हो चुका है। दोस्तों बहुत ही पसंद आने वाला है। देखो कितनी सिंपल तरीके से आज हमने मिर्च का अचार रखा है। ना तो हमने इसको धूप में सुखाया है और ना ही हमने इसको कुछ किया है। बहुत ही सरल तरीके से इसको आज हमने बना करके तैयार किया है। वीडियो देखने के लिए आपको धन्यवाद।